सो गाइस, यहाँ पे crypto Market के लिए अक्टूबर का मंथ बहुत हार्ड रहा है और उसी के साथ में एंडिंग तक आते आते मार्केट जो है थोड़ा सा स्टेबल हुआ। लेकिन अब जो सिचुएशन है कि FOMC की मीटिंग आने वाली है, सीपीआई का डेटा आने वाला है और फिर उसके बाद इलेक्शंस भी हैं, जिसके कारण मार्केट शायद मोड़ ले सकता है। अब कौन सा मोड़ लेगा, ग्रीन होगा या फिर रेड की तरफ जाएगा? मार्केट में क्रैश आने वाला है, शॉर्ट टर्म investment के लिए सबसे बेस्ट टाइम है या फिर हमको सोच समझदारी के साथ होल्ड एक लंबे समय का लेना है, क्योंकि यहां पर वर्ल्ड वॉर वाले सिचुएशन भी चल रहे हैं। हर चीज की ओर बात करते हैं, पहले स्क्रीन की तरफ चलते हैं क्योंकि वहीं से हर चीज क्लियर होगी। तो लेट्स गो। सो, यहां पर आ गए हम लोग हमारे डेस्कटॉप की स्क्रीन पर। अब सिंपली हम लोग समझ लेते हैं कुछ चीजों को जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है इस समय समझने के लिए। इस समय FOMC ट्रेंड कर रहा है और कल के दिन मतलब कि 2 नवंबर को ये मीटिंग जो है कंप्लीट होगी और पता चल जाएगा कि क्या FOMC की मीटिंग का लास्ट फाइनल निकल रहा है। उसी के बाद जो है मार्केट एक पहली मोड़ लेगा, सेकंड जो मोड़ ले सकता है शायद 9 तारीख को लेगा जब यहां पर सीपीआई डेटा आएगा और उसके बाद जो है जैसे आपको पता है कि इलेक्शंस जो कि यूएस में होने वाला है उसके बाद एक बहुत बड़ा मोड़ आएगा। पहली चीज है कि मार्केट ऑलरेडी बहुत डंप आ गया और ये वाला जो सिचुएशन है ये मेरे को लगता है ज्यादा दिन तक नहीं रहेगा, क्योंकि ये सिर्फ सीपीआई डेटा और उसके बाद FOMC का जो भी इंटरेस्ट रेट के कारण एक इंपैक्ट पड़ेगा मार्केट में जो कि शॉर्ट टर्म के लिए होगा। उसके बाद जो है चीजें धीरे-धीरे स्टेबल होगी और यहां पे सबसे ज्यादा बड़ा डीप आ सकता है, जहां पे हर बार अगर 2018 का भी रिकॉर्ड ले तो वहां पर भी वेल्स की एंट्री हुई थी। इफ वेल्स एंट्री ले लेते हैं तो सबसे बेस्ट होगा। यहां पर आपको पैनिक वाले न्यूज बहुत सारे आएंगे, डराने वाले न्यूज बहुत सारे आएंगे, लेकिन आपको पैनिक नहीं होना, आप होल्ड कर सकते हैं। अगर आपका भरोसा टूटता है तो कहीं ना कहीं आप एग्जिट लेंगे और वही वाला सबसे बढ़िया टाइम होता है जब बड़े लेवल के इन्वेस्टर्स जो है crypto में एंटर करते हैं। अब यहां पर अगर हम लोग crypto का हाल देखें तो इस समय FOMC ट्रेंडिंग कर रहा है और उसके साथ ही यहां पर कई सारे crypto एक्सपर्ट जो है, जैसे कि ये Tomorrow will be an important day for crypto. The FOMC FED meeting will have lot of impact on the market. अब ये सारी चीजें जो है मैटर करती हैं क्योंकि यही चीज कल को मार्केट को ऊपर या नीचे करेंगी। उसी के साथ में यहां पर देखें तो 1 और 2 तारीख को है FOMC का रेट हाइक फोरकास्ट और 4 नवंबर को US payroll expecting a lower number और उसी के साथ में 8 नवंबर को वहां पर इलेक्शंस है और 10 नवंबर को सीपीआई का फोरकास्ट डेटा आ जाएगा। मतलब ऑलमोस्ट जो है 15 तारीख तक आपके पास सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी मार्केट को लेकर। अभी की अगर सिचुएशन बात करें तो मार्केट जो है काफी बढ़िया चल रहा है, जो कि देखा जाए ठीक है, बिटकॉइन धीरे-धीरे बढ़ रहा है, स्टेबल चल रहा है, कभी ऊपर कभी नीचे, ट्वेंटी ट्वेंटी वन थाउजेंड के बीच में ट्रेड कर रहा है यूएसडी में। लेकिन आने वाले टाइम पे शायद यहां से अगर उसको एक सपोर्ट लाइन मिल जाती है 21,000 पे, तो वहां से मार्केट जो है एक अच्छा अप ट्रेंड ले लेगा। और जैसा कि हम सबको पता है कि जब भी बिटकॉइन जो है बढ़ता है उसी के साथ सारे अल्ट कॉइन जो है पंप करना शुरू करते हैं। अगर थोड़ा भी डेटा अच्छा आता है तो उसके बाद जो है मार्केट बुलिश रन हो जाएगा और उसी के बाद जो है 2023 हमारे लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। अब क्या होने वाला है ये चीज कल के दिन ही पता चलेगी, क्योंकि कल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डे है crypto market के लिए। अब यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि एक प्रॉफिटेबल चीज बताऊंगा, तो आप सिंपली जो है कल जो है मार्केट अपना डीप पकड़ सकता है, एक छोटा सा क्रैश या बड़ा क्रैश आ सकता है जहां पर आप मार्केट में एक शॉर्ट टर्म की एंट्री ले सकते हैं अगर आप शॉर्ट टर्म का प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो। और उसी के बाद जो है आप जैसे ही मार्केट स्टेबल होता है आप निकल भी सकते हैं अगर आप चाहें तो, या तो आप लॉन्ग टर्म होल्डिंग ले सकते हैं। सेकेंडली आप यूएसडीटी परचेस कर सकते हैं, अभी एक नॉर्मल रेट में मिल जाएगा। शायद अगर कल मार्केट क्रैश होता है तो यूएसडीटी का आपको रेट जो है बढ़ता दिखेगा और साथ ही में आप एंट्री भी ले पाएंगे किसी भी कॉइन में जो जिसमें आपको सबसे ज्यादा डीप दिखता है। थर्ड जो है वेल जो है यहाँ पर अगर एंट्री लेते हैं इस मार्केट क्रैश में, जो कि वो लोग सबसे ज्यादा डीप देखकर आते हैं, पेशेंस लेवल बहुत हाई होता है उन लोगों का, तो वहां पे अगर वो एंट्री लेते हैं तो मार्केट आपको काफी ज्यादा अच्छा दिखेगा, तो उसी के साथ में जो है आपका प्रॉफिट और ज्यादा बढ़ सकता है। अब बाकी सारी चीजें जो है कल क्लियर हो जाएगी मार्केट में कि रेड होता है या ग्रीन होता है, और वो सारी अपडेट जो है सबसे पहले मैं आपको लाके दूंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सबसे पहले, क्योंकि सारी नोटिफिकेशंस बेल आप ऑन कर दो, सारी अपडेट मैं आपको कल पूरे दिन देता रहूंगा। होप आपको इस वीडियो में जरा सी जानकारी दी है, दी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। कमेंट में जरूर बताना कि आपको क्या लगता है मार्केट के बारे में। And thanks for watching this video and keep smiling.